हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। तो जैसे कि मैंने आखिरी जो लास्ट क्लास थी हमारी, उसमें मैंने साम्यवाद को समझाया था और मैंने बताया था कि जो समाजवाद है वो साम्यवाद की गोद से ही पैदा हुआ है। तो समाजवादी अर्थव्यवस्था को आज हमें देखना था, आखिर क्या है ये समाजवादी अर्थव्यवस्था। तो समाजवादी अर्थव्यवस्था सैमुअल्सन के अनुसार समाजवाद का तात्पर्य उत्पादन के साधन पर सरकारी स्वामित्व या सरकार द्वारा नियोजित आय के वितरण से है। अर्थात समाजवाद एक ऐसी आर्थिक प्रणाली है जिसे सरकार द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है, यानी जो समाजवाद है इसको सरकार नियंत्रित कर सकती है। समाजवादी अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषताएं, तो समाजवादी अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषताओं के अंदर सामूहिक स्वामित्व, आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक सम प्रतियोगिता का अभाव और सरकार की भूमिका, ये सरकार समाजवादी अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषताएं हैं। इसमें सामूहिक स्वामित्व में अगर हम देखें तो इसमें समाजवाद में उत्पादन के सभी साधनों पर समुदाय यानी सरकार का स्वामित्व होता है। दूसरा, आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक समानता में अगर देखें तो सबके पास संपत्ति, सबके पास जो संपत्ति रहती है वह समान, अमीर गरीब का भेदभाव नहीं, मतलब सभी के पास समान संपत्ति और साथ ही साथ अमीर गरीब का भेदभाव भी नहीं। समाज में धार्मिक या जातिगत विभाजन नहीं। दरअसल समाजवादी समाज में किसी भी किस्म की ऊंच नीच का विभाजन नहीं होता। कोई भी व्यक्ति सत्ता के शीर्ष पर पहुंच सकता है, जो कोई भी व्यक्ति है वो सत्ता के शीर्ष पे पहुंच सकता है क्योंकि ऊंच नीच का विभाजन ही नहीं होता है। आर्थिक आयोजन, तो समाजवाद के तहत सरकार कुछ उद्देश्यों को निर्धारित करती है और उन्हें प्राप्त करने के लिए केंद्रीय स्तर पर योजनाओं का निर्माण करती है। का अभाव, राज्य इकलौता उत्पादक होता है, इसलिए यहाँ प्रतियोगिता का अभाव होता है जो कि पूंजीवाद के एकदम विपरीत है। सरकार की भूमिका, सभी प्रकार के आर्थिक निर्णयों में सरकार की भूमिका प्रमुख होती है। सभी सभी आर्थिक गतिविधियों जैसे उत्पादक, वितरण, निवेश, विदेश व्यापार आदि पर सरकार का पूर्ण नियंत्रण होता है। सरकार की भूमिका है इसमें मुख्यतः एक्सपोर्ट इंपोर्ट की हो गई, जिसमें निवेश और कितना उत्पादन हो रहा है, कहाँ कहाँ वितरण करना है और कि, किस किस देश से व्यापार करना है, ये सारे, इन सभी चीज़ों पर सरकार का पूर्णतः नियंत्रण होता है। इसके सकारात्मक पक्ष है समाजवादी अर्थव्यवस्था के सकारात्मक पक्ष। तो क्षमता के अनुसार काम और ज़रूरत के हिसाब से मजदूरी, इसमें क्षमता के अनुसार काम होगा और ज़रूरत के हिसाब से मजदूरी मिलेगी। अधिकतम समाज कल्याण और साथ ही साथ पैतृक संपत्ति का अस्तित्व नहीं होगा, मजदूरों को अधिकार मिलेगा। जो पैतृक संपत्ति है उस पर मजदूरों का अधिकार जो अस्तित्व नहीं होगा, लेकिन मजदूरों का अधिकार होगा। न्यूनतम वेतन, मुफ्त स्त्री मुफ्त शिक्षा सभी के लिए, जीवन की बुनियादी आवश्यकताएँ वो भी सभी लोगों के लिए, और स्त्री पुरुष समानता, मानव की प्रतिष्ठा तथा सम्मान। समाजवादी व्यवस्था के नकारात्मक पक्ष। हमने सकारात्मक पक्ष जैसा कि देख लिया है, अब हम पढ़ेंगे नकारात्मक पक्ष। नकारात्मक पक्षों में एक प्रमुख आर्थिक विचारधारा के रूप में अंततः विफल हो गया। एक प्रमुख आर्थिक विचारधारा के रूप में अंततः विफल हो गया। कौन? समाजवादी व्यवस्था। इसकी विफलता का कारण, किसकी? समाजवादी व्यवस्था की विफलता का कारण इस विचारधारा के मूल दर्शन में ही व्यक्ति अपनी क्षमता के अनुसार काम करेगा, लेकिन उसे मजदूरी ज़रूरत के हिसाब से मिलेगी, ये था। इसलिए ये समाजवादी व्यवस्था विफल हुई थी। मतलब क्षमता अधिक, क्षमता अधिक, काम अधिक, लेकिन मजदूरी समान मिलेगी, अतः प्रोत्साहन नहीं, अधिक लाभ की उम्मीद भी नहीं। ना तो इसके अंदर मजदूरी धीरे काम से भागने लगे। काम को बेहतर करने के लिए अपनी क्षमता को आगे बढ़ाने की कोई वजह नहीं थी। ना तो वो काम को बेहतर करना चाहते थे और ना ही अपने आ, काम करने के लिए क्षमता को बढ़ाने के लिए उनके पास में कोई वजह भी नहीं थी, क्योंकि मजदूरी तो वही सामान मिलने वाली मिलने वाली थी और साथ साथ में लाभ की उम्मीद भी नहीं थी और प्रोत्साहन भी नहीं था उनको। अतः नया इनोवेशन भी नहीं हो पाया, उद्यमिता नहीं रही। इससे धीरे धीरे आर्थिक प्रणाली खोखली होती गई और अंततः पूंजीवाद से लड़ाई में हार गई।
वास्तविकता यह है कि कम्युनिस्ट देशों में सरकार, सरकारें जनता के नाम पर सभी उद्योगों और संसाधनों का प्रबंधन करने लगी। धीरे धीरे भ्रष्टाचार बढ़ने लगा। सरकार में शामिल लोग बेहतर जिंदगी जीते, भोग विलास करते तथा आम जनता को विफल आम जनता को केवल क्रांति के गीत ही मिले। समाजवादी आर्थिक प्रणाली से जनता का विश्वास खत्म हो गया। ये जो सब जो सब चीज़ें थी, इन सभी से ही समाजवादी जो आर्थिक प्रणाली है, इसे जो जनता का विश्वास था वो सभी सारा विश्वास खत्म हो गया था। इसी के साथ साम्यवादी अर्थव्यवस्था और समाजवादी अर्थव्यवस्था की सारे टॉपिक क्लियर हो चुके हैं। तो इस चैप्टर का अंत करते हैं। कल से हम शुरू करेंगे नए चैप्टर जिसमें नव पूंजीवाद शामिल है। तो कल के नए चैप्टर के साथ मिलते हैं कल। धन्यवाद।